हेलो फ्रेंड्स, आप लोगों को स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल YES SIR 20 में। फ्रेंड्स, आप लोगों को आज बहुत ही ज़बरदस्त और नॉलेजफुल वीडियो देखने को मिलेगा। अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि इसी तरह का नॉलेजफुल वीडियो आपको हमेशा मिलते रहे।
तो चलिए मैं शुरू करता हूँ। आज का पहला प्रश्न है, जनता द्वारा, आज का पहला प्रश्न है, जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित सदन को क्या कहते हैं? जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित सदन को क्या कहते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा आपको लोकसभा। लोकसभा कहते हैं, ये आंसर हो जाएगा इसका। उसके बाद का प्रश्न है संविधान में, उसके बाद का प्रश्न है संविधान में लोकसभा के सदस्यों की मूल संख्या क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपको पाँच सौ बावन, ये इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद का प्रश्न है आपको वर्तमान में लोकसभा में कितने सदस्य हैं? वर्तमान में लोकसभा में कितने सदस्य हैं? इसका आंसर हो जाएगा पाँच सौ पैंतालीस, ये इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद का प्रश्न है राष्ट्रपति अंगल भारतीय समुदाय के कितने प्रतिनिधियों को लोकसभा में नामित कर सकता है? तो इसका आंसर हो जाएगा दो, दो लोकसभा में। उसके बाद का प्रश्न है लोकसभा में किस आधार पर सीटें आवंटित होती है? लोकसभा में किस आधार पर सीटें आवंटित होती है? तो इसका आंसर हो जाएगा जनसंख्या के आधार पर, ये इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद का प्रश्न है, अगला प्रश्न है वर्तमान लोकसभा में प्रत्येक राज्य के लिए स्थानों को आवंटित किस प्रकार आधारित है? तो इसका आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ इकहत्तर की जनगणना पर, यह इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद का प्रश्न है, कौन सी लोकसभा के चुनाव पर चरणों में हुए? चौदहवीं चौदहवीं चरणों में। उसके बाद का प्रश्न है, लोकसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? इसका आंसर हो जाएगा पच्चीस वर्ष होनी चाहिए कम से कम। उसके बाद का प्रश्न है, कौन सा राज्य सबसे अधिक प्रतिनिधि लोकसभा में भेजता है? तो इसका आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश। उसके बाद का प्रश्न है, उत्तर प्रदेश के बाद सबसे अधिक संसदीय क्षेत्र किस राज्य में है? तो इसका आंसर हो जाएगा महाराष्ट्र में। महाराष्ट्र राज्य में सबसे अधिक है। उसके बाद का प्रश्न है, किस राज्य में लोकसभा सदस्यों की संख्या सबसे कम है? तो नागालैंड राज्य, सिक्किम व मिजोरम, ये तीन राज्य है जहाँ पर लोकसभा सदस्यों की संख्या सबसे कम है। उसके बाद का प्रश्न है, भूतपूर्व संसद सदस्यों को पेंशन व्यवस्था कब लागू की गई? उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में, ये इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद का प्रश्न है, लोकसभा में कम से कम कितने सत्र जरूरी होते हैं? वर्ष में दो बार, ये इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद का प्रश्न है, लोकसभा को कौन भंग कर सकता है? राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की सलाह पर, ये इसका आंसर होगा। राष्ट्रपति जो है प्रधानमंत्री की सलाह पर लोकसभा को भंग कर सकती है। उसके बाद का प्रश्न है, वित्तीय बिल कहाँ पास हो सकता है? वित्तीय बिल कहाँ पास हो सकता है? इसका आंसर हो जाएगा लोकसभा में, इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद का प्रश्न है, अविश्वास प्रस्ताव किस सदन में लाया जाता है? अविश्वास प्रस्ताव किस सदन में लाया जाता है? तो इसका आंसर है लोकसभा में। अगला प्रश्न है, बजट किसके द्वारा पारित किया जाता है? तो लोकसभा द्वारा, ये इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद का प्रश्न हो जाएगा आपको, लोकसभा के सदस्यों की निर्योग्यता से संबंधित प्रश्नों का निर्णय कौन करता है? तो लोकसभा अध्यक्ष, इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद का प्रश्न है, अस्थायी लोकसभा अध्यक्ष को क्या कहते हैं? प्रो टेमर स्पीकर कहते हैं।
उसके बाद का प्रश्न हो जाएगा, प्रोमे प्रोमेट स्पीकर की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति करता है। उसके बाद का प्रश्न है, कितने दिनों तक अनुपस्थिति रहने पर लोकसभा के सदस्यों की संख्या समाप्त हो जाती है? दो माह। उसके बाद का प्रश्न है, किस विधेयक को केवल लोकसभा की पारित करती है? वित्त विधेयक। यह इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद का प्रश्न है, मंत्रिपरिषद के प्रति मंत्रिपरिषद के प्रति उत्तरदायी होती हैं लोकसभा के। इसका आंसर हो जाएगा लोकसभा के। उसके बाद का प्रश्न है, किस अवस्था में संसद लोकसभा का कार्यकाल बढ़ा सकती है? आपातकालीन की स्थिति में। उसके बाद का प्रश्न है, संसद एक बार में लोकसभा के कार्यकाल में कितने समय के लिए वृद्धि कर सकती है? एक वर्ष के लिए। ये इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद का प्रश्न है, किस वर्ष लोकसभा का कार्यकाल एक एक करके दो बार बढ़ाया गया? उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में। ये इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद का प्रश्न है, राजनीतिक शब्दावली में शून्यकाल का अर्थ क्या है? प्रश्नोत्तर सत्र। प्रश्नोत्तर सत्र शब्दावली का अर्थ है। उसके बाद का प्रश्न है, यदि कोई व्यक्ति राज्यसभा का सदस्य है तो क्या वह लोकसभा में अपना वक्तव्य दे सकता है? तो इसका आंसर हो जाएगा हाँ, दे सकता है। उसके बाद का प्रश्न है, लोकसभा अध्यक्ष का चुनाव कौन करता है? तो लोकसभा सदस्य करता है। उसके बाद का प्रश्न है, लोकसभा का अस्थायी अध्यक्ष कौन नियुक्ति करता है? राष्ट्रपति करता है। उसके बाद का प्रश्न है, लोकसभा अध्यक्ष अपना त्याग पत्र किसे देता है? तो लोकसभा उपाध्यक्ष को। ये इसका आंसर होगा। उसके बाद का प्रश्न है, निर्यातक मत देने का अधिकार किसको है? लोकसभा अध्यक्ष को है। इसका आंसर ये होगा। उसके बाद का प्रश्न है, लोकसभा का सचिवालय किससे नियंत्रित होता है? तो लोकसभा अध्यक्ष से नियंत्रित होता है। ये इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद का प्रश्न है, भारत के प्रथम लोकसभा अध्यक्ष कौन थे? भारत के प्रथम लोकसभा अध्यक्ष कौन थे? तो इसका आंसर जी वी मावलंकर। ये इसका आंसर हो जाएगा। तो I hope आप लोग समझ गए होंगे।